नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, बहुत बड़ी खुशखबरी, UPPSC staff nurse नियुक्ति पत्र वितरण तैयारी शुरू, नियुक्ति पत्र देने की तैयारी शुरू, जल्द ही अभ्यर्थियों को मिल सकती है खुशखबरी। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चलिए दोस्तों अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ से दोस्तों देख सकते हैं staffnurse के चयनितों को जल्द मिलेगी नियुक्तियां। staffnurse पुरुष महिला ग्रेड टू के चयनित 512 अभ्यर्थियों को के प्रमाण पत्रों के सत्यापन प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। इन अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जारी करने के लिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जल्द ही संबंधित विभागों को संस्तुति भेज देगा। अभ्यर्थियों की नियुक्ति प्रक्रिया लंबे समय से अटकी हुई है। इस मसले पर अभ्यर्थी कई बार आयोग में धरना प्रदर्शन भी कर चुके हैं। staffnurse के सैंतालीस सौ तिरालीस पदों पर भर्ती प्रक्रिया 2021 में शुरू हुई थी। आयोग ने जनवरी 2022 में भर्ती का परिणाम घोषित किया था, लेकिन परिणाम से असंतुष्ट कुछ अभ्यर्थी कोर्ट चले गए। कोर्ट गए अभ्यर्थियों का कहना था कि staffnurse के पदों के लिए नर्सिंग की डिग्री के साथ पाँच साल का अनुभव भी मांगा गया था। अनुभव के लिए पंद्रह अंक निर्धारित थे। तो दोस्तों अब जल्द ही नियुक्ति पत्र इन अभ्यर्थियों को भी मिलने वाला है। दोस्तों आज के सभी समाचार पत्रों में भी आप देख सकते हैं staffnurse का अभिलेख सत्यापन पूरा, नियुक्ति की संस्तुति जल्द। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की चयनित staffnurse महिला पुरुष ग्रेड टू के अभ्यर्थियों का अभिलेख सत्यापन पूरा हो चुका है। यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों टोटल सैंतालीस सौ तिरालीस रिक्त पदों पर भर्ती प्रक्रिया दो हज़ार इक्कीस में शुरू हुई थी और जिनका दोस्तों अनुभव के अनुसार जो है अंक दिया गया था पंद्रह नंबर, उनको दिया नहीं गया था, इसीलिए अभ्यर्थी कोर्ट चले गए थे। और यहाँ पर देख सकते हैं गलती भी पकड़ी गई थी आयोग की, जो है जब अनुभव प्रमाण पत्र की जांच कराई गई तो आयोग की गलती पकड़ी गई थी। तेईस अगस्त को परिणाम संशोधित किया गया। इस रिक्त पदों के सापेक्ष इकतीस सौ पाँच अभ्यर्थियों का चयन हुआ था। इसके प्रमाण पत्रों का सत्यापन अक्टूबर से शुरू हुआ है। अधिकतर अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों का सत्यापन होने के बाद चिकित्सा शिक्षा एवं प्रशिक्षण विभाग को नियुक्ति पत्र जारी करने के लिए सूची भेज दी गई है। सत्यापन प्रक्रिया मार्च तक चली। आयोग के उपसचिव विनोद गौड़ ने बताया कि सभी चयनितों के प्रमाण पत्र का सत्यापन अब आ, मतलब हो गया है। अब नियुक्ति पत्र इन अभ्यर्थियों को जल्द ही दे दिया जाएगा लिस्ट निकालकर। इसी तरह दोस्तों प्रयास अगर आप जारी रखेंगे तो जरूर है नियुक्ति पत्र मिलेगा। UPSSSC ANM की बहनें भी प्रयास अपना जारी रखें, जल्द ही आप लोगों को भी खुशखबरी देखने को मिलने वाली है। देखिए दोस्तों जब तक आप अपना हक मांगेंगे नहीं, छीनेंगे नहीं, तब तक इस युग में मिलने वाला नहीं है। वह राम राज्य नहीं रह गया जब ईमानदारी के साथ कोई भी न्याय होता हो। अब तो दोस्तों ये है कि अपने हक की लड़ाई स्वयं लड़कर आपको सफलता लेनी है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा दोस्तों, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आज जितनी एएनएम बहन गोरखपुर गई हुई हैं सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। वहाँ से अच्छी ही खबर लेकर निकलें, तब तक ना निकलें जब तक उनको अच्छी खबर ना मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।